sultanpur राजकीय मेडिकल कॉलेज में मंगलवार को एक बार फिर महिला पेशेंट की मौत से हंगामा मच गया। स्वास्थ्य अधिकारियों ने मौके पर पहुंचकर परिवार वालों को समझा बुझाकर शांत कराया। डायल एक सौ बारह की टीम भी मौके पर पहुंची थी। जानकारी के हिसाब से शहर के कोतवाली नगर थाना अंतर्गत निराला नगर निवासी निर्मला देवी को परिवार वाले लेकर राजकीय मेडिकल कॉलेज की इमरजेंसी में पहुंचे। यहां डॉक्टर ने महिला को इंजेक्शन दिया और ओ पी डी में फिजिशियन को दिखाने की सलाह दी। परिवार वाले महिला को लेकर ओ पी डी में पहुंचे, जहां मरीजों की भारी भीड़ थी। जब तक डॉक्टर आते और ट्रीटमेंट करते महिला की मौत हो गई। महिला की मौत से परिवार वालों ने हंगामा करना शुरू कर दिया, जिस पर सी एम एस एस के गोयल, महिला हॉस्पिटल के सी एम एस, इसके अलावा एस सी एम ओ और सी एम ओ मौके पर पहुंचे। उन्होंने परिवार वालों से जानकारी ली। पता चला कि महिला को प्राइवेट हॉस्पिटल ले जाया गया था, जहां हालत बिगड़ने पर परिवार वाले सरकारी अस्पताल लेकर पहुंचे थे। आपको बता दें, बारह अप्रैल को भी मेडिकल कॉलेज की ओ पी डी में मुसाफिर खाना के रसूलाबाद में दिखाने आए विदेशी और बंधुआ खला निवासी सुरेंद्र की मौत हो गई थी। दोनों की मौत की जांच तीन सदस्यीय जांच कमेटी कर रही है। C M S doctor S K Goyal ने बताया कि महिला के परिवार वालों ने बताया महिला को पेट में दर्द और उल्टी हो रही थी, ऐसे में उसे लू लग गई थी, जिसके कारण उसकी मौत हुई। उन्होंने ये भी बताया कि C M O doctor D K Tripathi समेत स्वास्थ्य अधिकारी ने विचार विमर्श किया। निष्कर्ष निकाला गया, जब इमरजेंसी में जूनियर डॉक्टर बिना सीनियर से सलाह के इंजेक्शन आदि नहीं लगाएंगे। साथ ही साथ कल से सीनियर डॉक्टर की ड्यूटी इमरजेंसी में लगाई जाएगी। सुल्तानपुर से now forty four के लिए सरफराज अहमद की रिपोर्ट।
sultanpur और amethi की सबसे पहले और सबसे तेज खबरें देखने के लिए सब्सक्राइब करें now forty four news channel.